बिहार शिक्षक भर्ती के लिए बीपीएससी ने ऑफिशियल आंसर की जारी कर दिया है। इस आंसर की से पहले अभ्यर्थियों के पास एग्जैक्ट डेटा नहीं था उनके नंबर का, लेकिन अब उनके पास एग्जैक्ट डेटा है, इसलिए अब जो प्रिडिक्शन होगी वो काफ़ी हद तक यथार्थ के करीब होगा। इससे पहले जो प्रिडिक्शन हुआ था वो एक अनुमान के तौर पर जो आप लोगों ने अपने नंबर बताए थे उसके आधार पर था, लेकिन अब जो प्रिडिक्शन होगा निश्चित तौर पर काफ़ी हद तक उस समीप तक हम लोग पहुंचेंगे जो कि बीपीएससी आंसर की के बाद से जो रिजल्ट जारी करने वाला है। अंत तक जरूर जुड़े रहेगा और इस वीडियो के अंत तक आप खुद आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि जब आंकड़े सही में सामने आए हैं नंबर के तो किस प्रकार से पूरा उलटफेर होने जा रहा है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। कल के डेट में जो मैंने आप सभी के बीच में सर्वे किया था उसमें लगभग उन्नीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने अभी तक वोट कर दिया है और आंकड़े कुछ इस प्रकार से हैं आपके सामने। छाछठ और उससे ऊपर पाने वाले अभ्यर्थी उन्नीस प्रतिशत दावा करते हैं, इकसठ से पैंसठ के बीच में चौदह प्रतिशत अभ्यर्थी दावा कर रहे हैं। इसी प्रकार से इक्यावन से पचपन के बीच में उन्नीस प्रतिशत और छियालीस से पचास के बीच में इकतीस प्रतिशत अभ्यर्थी दावा कर रहे हैं। हालांकि आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर देखेंगे तो ये जो अभ्यर्थी वोटिंग कर रहे हैं वो अलग-अलग रिजल्ट निकल करके सामने आएगा। मैं आपके सामने कुछ और आंकड़े लेकर के आता हूं। इस वोटिंग में कुल इक्कीस हज़ार लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। साठ से ऊपर बत्तीस प्रतिशत आंकड़ा दिखाया जा रहा है, पचास से साठ के बीच में उनतीस प्रतिशत, चालीस से पचास के बीच में पच्चीस प्रतिशत और चालीस से कम तेरह प्रतिशत अभ्यर्थियों ने वोट किया हुआ है। एक और आंकड़े को ले तो ये देखिए बारह हज़ार लोगों ने यहाँ पर वोट किया है और चौंसठ से ज़्यादा अभ्यर्थी तीस प्रतिशत वोट किए हुए हैं। अंठावन से तिरसठ के बीच में सोलह प्रतिशत, बावन से संतावन के बीच में उन्नीस प्रतिशत, छियालीस से इक्यावन के बीच में तेरह प्रतिशत और चालीस से पैंतालीस के बीच में इक्कीस प्रतिशत अभ्यर्थियों ने वोट किया हुआ है। एक और आंकड़ा आपके स्क्रीन पर है, यहाँ पर देखिए ढाई हज़ार लोगों ने वोट किया हुआ है। सत्तर से ऊपर चौदह प्रतिशत, इकसठ से सत्तर के बीच में बाईस प्रतिशत, इक्यावन से साठ के बीच में अड़तीस प्रतिशत, इकतालीस से पचास के बीच में उन्नीस प्रतिशत और चालीस से कम सात प्रतिशत अभ्यर्थियों ने वोट किया हुआ है। एक और वोटिंग रिजल्ट आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, चौवन हजार से ज्यादा अभ्यर्थियों ने वोट किया हुआ है। इकहत्तर से अस्सी के बीच में चौदह प्रतिशत, इकसठ से सत्तर के बीच में अट्ठारह प्रतिशत, इक्यावन से साठ के बीच में पैंतीस प्रतिशत, इकतालीस से पचास के बीच में बीस प्रतिशत और तीस से चालीस के बीच में तेरह प्रतिशत अभ्यर्थी वोट किए हुए हैं। इन सभी आंकड़ों को देखने के बाद से एक बात तो स्पष्ट है कि जो आंकड़े यहां पर वोटिंग के माध्यम से निकल करके आ रहे हैं वो सभी प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग हो सकते हैं। अब इसमें बहुत ज़्यादा रोल फेक वोटिंग का होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई एक अभ्यर्थी जो कि इस भर्ती परीक्षा में नहीं सम्मिलित हुआ है, फिर भी वह इसका रिजल्ट देखना चाहता है, तो वो इसका रिजल्ट तभी देख पाएगा जब इस सभी पांचों में से कोई एक विकल्प पर वो टिक करेगा। अब चूंकि उसने परीक्षा में सम्मिलित हुआ नहीं था, टिक करने के बाद से वो अनटिक किए बिना आगे बढ़ जाता है, यानी कि उसका एक वोट यहां पर काउंट हो गया और मैक्सिमम अभ्यर्थी जानबूझ करके अधिक वाले पर वोट कर देते हैं। तो यहां पर जो आंकड़े हैं इसको आप पूरी तरीके से सही नहीं मान सकते। क्यों, ध्यान से समझिएगा। बिहार की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बीएड अभ्यर्थियों को अमान्य घोषित किया है अट्ठाईस अगस्त के फैसले के आधार पर, और बीपीएससी के चेयरमैन ने भी ये बातें स्पष्ट की हैं। उन सबके बाद से इस वोटिंग में केवल डीएलएड अभ्यर्थी पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, बीएड अभ्यर्थी भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो आंकड़े हैं इसमें बीएड अभ्यर्थियों की संख्या को हमें हटाना पड़ेगा। अब ध्यान से समझिएगा, बीएड जो होता है, चाहे किसी भी राज्य में आप देख लीजिए, वह ग्रेजुएशन के बेस पर होता है। और अधिकांश राज्यों में, कुछ एक राज्यों को छोड़ दीजिए जैसे कि उत्तर प्रदेश, अधिकांश जो राज्य हैं वहां पर जो डीएलएड होता है वो इंटरमीडिएट के बेस पर होता है। अब दोनों में आप अंतर समझिए, जो बीएड वाले अभ्यर्थी हैं वो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं और जो डीएलएड वाले अभ्यर्थी हैं वो इंटरमीडिएट तक ही केवल पढ़े, एक तरीके से मिनिमम एलिजिबिलिटी थी डीएलएड में एडमिशन लेने के लिए, यानी अधिकांश इंटर ही होंगे। तो दोनों के लेवल में काफ़ी अंतर है। और जो परीक्षा का लेवल था, जो ग्रेजुएशन के बाद बीएड किए होंगे, जाहिर सी बात है वो ग्रेजुएशन लेवल के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे, और जो डीएलएड होंगे इंटर के बाद किए होंगे, जाहिर सी बात है वो अ, इंटर लेवल की कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो दोनों के स्तर में बहुत अंतर होता है। और जो ग्रेजुएशन लेवल का निश्चित तौर पर तैयारी कर रहा होगा वो अच्छा परफॉर्म किया होगा इस परीक्षा में। और ग्रेजुएशन लेवल पे कौन है? बीएड है। यानी कि ये जो आंकड़े हैं इसमें बीएड का बहुत बड़ा रोल है और इसे हमें माइनस करना होगा। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के जो अधिकांश अ, अभ्यर्थी बिहार की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में सम्मिलित हुए थे डीएलएड वाले, वो जाहिर सी बात है ग्रेजुएशन के बेस पर किए होंगे, तो उनका भी लेवल, अ, बीएड के बराबर है। आप इससे इनकार नहीं कर सकते क्योंकि ये भी ग्रेजुएट बंदे होते हैं। ठीक है, चलिए अब यानी कि यहाँ पर अधिकांश राज्यों को देखा जाए, अ, उत्तर प्रदेश को छोड़ दीजिए, बाकी के राज्यों को देखा जाए तो इंटर के बाद अभ्यर्थी डीएलएड किया हुआ है और उस बेस पर जो बीएड वाले कैंडिडेट हैं, जाहिर सी बात है ग्रेजुएशन लेवल के होंगे तो उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा हुआ होगा। ये तो बट नेचुरल चीज़ है, ठीक है, इसमें कोई भी कंफ्यूज होने वाली चीज़ नहीं है। तो यहां पर जो आप 19% देख रहे हैं इसमें बीएड भी शामिल है और प्लस इसमें डीएलएड भी शामिल है। अब बीएड की संख्या को हमें माइनस करना होगा। कैसे? मैंने आपको क्या बताया कि बीएड ग्रेजुएशन लेवल के हैं तो जाहिर सी बात है उनका परफॉर्मेंस अच्छा होगा, और डीएलएड चूंकि इंटर लेवल के हैं तो उनका परफॉर्मेंस जाहिर सी बात है थोड़ा सा इनसे कम रहा होगा। तो अगर हम लोग यहां पर देखें उन्नीस प्रतिशत में, उन्नीस प्रतिशत में जो डीएलएड का परफॉर्मेंस होगा वो लगभग लगभग 15% हो सकता है, 15%। और बीएड अभ्यर्थियों का जो परफॉर्मेंस होगा वो जाहिर सी बात है इससे ऊपर होगा, 19 से ऊपर होगा, तभी तो दोनों का एवरेज लेकर के, अ, यहाँ पर 19% आ रहा है, मतलब 15 का और इससे ऊपर मान लीजिए बीएड का 20 हो सकता है, 22 हो सकता है, 23 हो सकता है, और इन दोनों का एवरेज लेने के बाद से वो 19% के आसपास आ जा रहा है। ठीक है, तो ये डीएलएड की, अ, प्रतिशत मैं बता रहा हूँ। ठीक इसी प्रकार से अगर आप देखिए इकसठ से पैंसठ के बीच में जो 14% दिखाया जा रहा है ये संख्या 12% हो सकती है। यहां पर मैं सिर्फ डीएलएड की संख्या को ले रहा हूं, सिर्फ डीएलएड की संख्या को। अब चूंकि डीएलएड की संख्या कम क्यों ले रहा हूं, क्योंकि डीएलएड जो होता है वो इंटरमीडिएट के बेस पर होता है और ग्रे-, ग्रेजुएशन के बेस पर बीएड होता है, तो उस कंडीशन में बीएड वाले अभ्यर्थियों की संख्या 14% से ऊपर होगी, हो सकता है 16%, 18% और डीएलएड और बीएड का एवरेज लेने पर यह 14% आ रहा होगा। यहां तक बातें क्लियर हो गई। इसी प्रकार से देखिए छप्पन से साठ के बीच में देखिए सत्रह प्रतिशत अभ्यर्थी हैं, सत्रह प्रतिशत, ठीक है। तो इसका अगर हम लोग आंकड़ा देखें तो डीएलएड की संख्या जो है इसमें पंद्रह प्रतिशत हो सकती है और बीएड की संख्या सत्रह प्रतिशत से ऊपर ही होगी। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब अगर इक्यावन से पचपन के बीच में देखें, यहाँ पर उन्नीस प्रतिशत है, तो ये मार्क्स बिल्कुल कम हो चुका है। इक्यावन नंबर बहुत कम है 120 में। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो डीएलएड की संख्या होगी वो बीएड की संख्या से ज़्यादा हो सकती है, बीएड की संख्या से ज़्यादा हो सकती है। तो यहाँ पर आप मान करके चलिए डीएलएड की संख्या लगभग बीस प्रतिशत के आसपास होगी, ठीक है। और बाकी का जो यहाँ पर बचा इकतीस प्रतिशत जो कि छियालीस से पचास के बीच में शो कर रहा है, इसमें जो डीएलएड की संख्या है वो बीएड की संख्या से ज़्यादा होगी कि, क्योंकि ये कम नंबर है और जाहिर सी बात है यहाँ पर डीएलएड वाले की संख्या ज़्यादा देखने को मिलेगी आपको। तो यहाँ पर लगभग अड़तीस प्रतिशत डीएलएड वाले अभ्यर्थी हो सकते हैं, बाकी बीएड वाले अभ्यर्थी हो सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं बीएड और डीएलएड किसी को भी कम नहीं आंक रहा हूँ, लेकिन चूंकि बीएड ग्रेजुएशन के बेस पर होता है और डीएलएड इंटरमीडिएट के बेस पर होता है, तो जाहिर सी बात है दोनों के जो कंपटीशन की तैयारी करने का स्तर था वो अलग-अलग था, तो जाहिर सी बात है दोनों का लेवल ऑटोमेटिक अंतर हो ही जाएगा और उस हिसाब से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सब कुछ आंकड़ा होगा। अब एक बार सबको जोड़ करके देख देते हैं कि क्या डीएलएड वाले सौ प्रतिशत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। देखिए अट्ठारह, माफ़ कीजिएगा अड़तीस और बीस अंठावन हो गया, अंठावन और पाँच तिरसठ और दस तिहत्तर, तिहत्तर दो पचहत्तर और दस पचासी और पंद्रह सौ, ये टोटल हंड्रेड प्रतिशत को रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि डीएलएड वाले की संख्या है, ठीक है। और कोई भी चाहे बीएड हो या फिर डीएलएड हो, अपने आप में हंड्रेड प्रतिशत ही होता है। तो ये डीएलएड वाले अभ्यर्थियों की प्रतिशत में कन्वर्जन हम लोगों ने निकाल, निकाल लिया। क्यों हम लोग ऐसा कर रहे थे? क्योंकि ये जो आंकड़ा है इसमें बीएड भी शामिल था और डीएलएड भी शामिल था। हम डीएलएड वालों को अलग कर रहे थे क्योंकि बीएड वाले प्राथमिक के लिए पात्र नहीं है बीपीएससी के चेयरमैन के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट के अनुसार से और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद से। अब यहां पर देखिए ये जो डीएलएड की संख्या है, डीएलएड में आपके मेल और फीमेल दोनों शामिल हैं इस अड़तीस प्रतिशत में। तो अब हमें मेल और फीमेल को अलग-अलग करना होगा। अलग-अलग कैसे कर सकते हैं? देखिए आप बीएड या फिर डीएलएड में प्रवेश लिए होंगे तो आपने खुद महसूस किया होगा कि बीएड और डीएलएड में महिलाओं की संख्या पुरुषों की तुलना में ज़्यादा होती है। इस वजह से आप अपने कॉलेज में भी देखे होंगे लगभग सेवेंटी थर्टी का रेशियो रहता है, मतलब कि सत्तर प्रतिशत महिलाएं होती हैं और तीस प्रतिशत पुरुष होते हैं। कई जगह तो ऐसा देखने को मिला है कि पचहत्तर और पच्चीस का होता है, कई जगह अस्सी बीस का होता है। तो मोटा मोटी आप कह सकते हैं कि महिलाओं की संख्या ज़्यादा है और पुरुषों की संख्या कम है। अब यहां पर हम लोग 80 और 20 का अनुपात लेकर के नहीं चल सकते। क्यों? क्योंकि अन्य राज्यों की जो महिलाएं हैं अगर वो शादीशुदा होंगी या फिर उनको आ, कई समस्याएं हो सकती हैं, क्योंकि उनको ले जाने वाला मान लीजिए कोई नहीं है तो जाहिर सी बात है वो परीक्षा देने नहीं गई होंगी। तो उस कंडीशन में यहाँ पर ज़्यादा अन्य राज्यों की महिलाएं परीक्षा में शामिल हुई हैं या नहीं, इस बात की गारंटी नहीं है। इसलिए यहाँ पर हम लोग जो अनुपात मान करके चलेंगे महिलाओं और पुरुष का, वो सिक्सटी is to forty का मान करके चलेंगे, यानी कि मान करके चलेंगे कि सौ में साठ महिलाएं हैं और चालीस पुरुष हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पर जो हमने प्रतिशत निकाला है प्रत्येक यहाँ पर रेंज का, प्रत्येक रेंज का जो प्रतिशत निकाला है, इसमें महिलाएँ और पुरुष दोनों शामिल है, यानी अड़तीस प्रतिशत में फीमेल भी है और अड़तीस प्रतिशत में मेल भी है। अब इसको कैसे डिप्रेशन डिफ्रेंशिएट करेंगे, ध्यान से समझिएगा। ये जो प्रतिशत दिखा रहा है वो टोटल डीएलएड पास अभ्यर्थियों का दिखा रहा है, टोटल डीएलएड पास अभ्यर्थियों का दिखा रहा है और टोटल पास डीएलएड अभ्यर्थी जो कि इस परीक्षा को क्वालिफाई करेंगे वो एक लाख आठ हजार पाँच सौ हो सकते हैं। अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि ये आंकड़ा कहाँ से आया, तो इसके रिगार्डिंग जो पहले मैंने प्रिडिक्शन किया था उसमें डिटेल में मैंने कैलकुलेशन करके बताया था कि टोटल अभ्यर्थी बीएड को बाहर निकालने के बाद से जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं कितने प्रतिशत, मतलब कि कितने एग्जैक्ट अभ्यर्थी परीक्षा को पास करने वाले हैं, सब कुछ जो एलिजिबिलिटी रखते होंगे उनकी संख्या एक लाख आठ हजार पाँच सौ आई थी। इस Video के डिस्क्रिप्शन में आपको डेडिकेटेड Video का लिंक दिया गया है, जरूर देख लीजिएगा, आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे कि एक लाख आठ हजार पाँच सौ संख्या कहां से आ रही है। ये संख्या ऐसी है जो कि डीएलएड है और सभी पात्रता को रखते हैं और वो क्वालिफाइंग मार्क्स को भी अचीव कर चुके हैं, अब उनका केवल चयन होना बाकी है। ठीक है, तो टोटल संख्या ये है। अब मैंने चूंकि आपको बताया कि फीमेल साठ प्रतिशत और मेल चालीस प्रतिशत यानी सिक्सटी फोर्टी का रेशियो यहाँ पर हो सकता है, तो अगर इसका साठ प्रतिशत हम लोग निकाल दें तो टोटल फीमेल की संख्या पता चल जाएगी और इसी का चालीस प्रतिशत निकाल दें तो टोटल मेल की संख्या हमें पता चल जाएगी। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो यहाँ पर अगर मैं फीमेल की बात करूं तो इसका हम लोग कितना निकालेंगे, साठ प्रतिशत निकाल देंगे। तो फीमेल की एग्जैक्ट संख्या जो आ जाती है वो आती है पैंसठ हज़ार एक सौ और मेल की अगर हम लोग संख्या की बात करें तो यहाँ पर साठ प्रतिशत की जगह चालीस प्रतिशत हमें निकालना होगा। ठीक है, तो इसके जगह मैं चालीस प्रतिशत निकाल देता हूँ तो मेल की जो संख्या आती है वो आती है तैंतालीस हज़ार चार सौ, यानी कि फीमेल जो कि डीएलएड हैं और जो कि क्वालिफाई कर रही हैं कट ऑफ मार्क्स से ऊपर, उनकी संख्या पैंसठ हज़ार एक सौ है और मेल जो कि क्वालिफाई कर रहे हैं और सभी एलिजिबिलिटी को रखते हैं, डीएलएड है, उनकी संख्या है तैंतालीस हज़ार चार सौ। इन दोनों आंकड़ों को ध्यान से समझ लीजिए, आगे बहुत ज़्यादा यूज पड़ने वाला है। अब चूंकि हमने डीएलएड की संख्या जो कि छाछठ और उससे ऊपर पाए हुए थे, उनकी संख्या हमने पंद्रह प्रतिशत डीएलएड की संख्या निकाली थी। इस पंद्रह प्रतिशत में मेल और फीमेल दोनों शामिल है। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि चूंकि मेल और फीमेल दोनों बराबर तो है नहीं, दोनों बराबर नहीं है, और इस कंडीशन में आप ये भी बात से इनकार नहीं कर सकते कि उत्तर प्रदेश की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर सत्रह साल में अभ्यर्थी इंटरमीडिएट करता है, उसके बाद से तीन साल का ग्रेजुएशन करता है तो बीस साल हो गई, और बीस में तीन साल मिनिमम आप मान करके चलिए डीएलएड कंप्लीट होने में तो तेईस साल हो गया। तेईस साल के बाद से दो तीन साल भर्ती नहीं आती तो उस समय में आप देखेंगे लगभग चौबीस पच्चीस छब्बीस का एज आ चुका होगा महिलाओं का, जो कि इस एज में शायद शादीशुदा हो चुकी होंगी। मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ, शादी होने की वजह से उन पर बहुत सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं, घर को संभालना और खाना बनाना और ये सभी चीज़ें, जो कि पुरुषों के साथ नहीं है। अब पुरुष मान लीजिए चौबीस पच्चीस छब्बीस साल के हैं तो उनकी हो सकती है शादी ना हुई हो और उन पर इस प्रकार का कोई प्रेशर भी नहीं है कि उन्हें खाना बनाना है। तो इस कंडीशन में अगर बाहर रह करके तैयारी कर रहे हो वो अलग बात है, लेकिन अगर घर पर रह करके तैयारी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है उन पर इस प्रकार का कोई भी प्रेशर नहीं होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखें कि जब नोटिफिकेशन जारी हुआ उसके बाद से बहुत ज़्यादा समय अभ्यर्थियों को नहीं मिला और चूंकि सिलेबस भी पूरी तरीके से डिफाइन नहीं था, और इस कंडीशन में हम लोग ये समझ सकते हैं कि ऐसी महिलाओं के पास चूंकि ज़्यादा समय ना मिला होगा पढ़ने के लिए, इसलिए इनका पासिंग प्रतिशत पुरुषों की तुलना में कम हुआ होगा। इनका पासिंग प्रतिशत पुरुषों की तुलना में कम हुआ होगा, क्योंकि वही सिलेबस को कंप्लीट करने में पुरुषों को ज़्यादा समय मिल रहा है और महिलाओं को कम समय मिल रहा है, क्योंकि उनके ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारियाँ हैं। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए पंद्रह प्रतिशत ओवरऑल है, यानी कि मेल और फीमेल दोनों का मिला करके। तो मेल का जो पासिंग प्रतिशत हो सकता है वो लगभग बीस प्रतिशत के आसपास हो सकता है, ये मेल की मैं बात कर रहा हूँ। और फीमेल की अगर हम लोग बात करें तो उनका पासिंग प्रतिशत जो हो सकता है वो लगभग तेरह प्रतिशत या फिर बारह प्रतिशत के आसपास हो सकता है, बारह प्रतिशत के आसपास। अब कैसे ये हो रहा है इसको ध्यान से समझिएगा। देखिए इन दोनों का जब आप ओवरऑल निकालेंगे मेल और फीमेल का पासिंग प्रतिशत, तो वो लगभग पंद्रह प्रतिशत के आसपास आएगा। जैसे मान लीजिए कि टोटल जो कैंडिडेट होते हैं वो सौ को रिप्रेजेंट करते हैं। मैंने आपको बताया कि फीमेल साठ प्रतिशत को रिप्रेजेंट करेंगी और मेल जो है वो चालीस प्रतिशत को रिप्रेजेंट करेंगे। साठ, सौ का साठ प्रतिशत यानी साठ ये फीमेल हो गई और चालीस यहाँ पर मेल हो गए। अब यहाँ पर देखिए मेल का प्रतिशत, पासिंग प्रतिशत मैंने बीस माना है, तो आ, मेल ये वाला था, यानी इसका बीस प्रतिशत हम लोग निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आठ के बराबर। और फीमेल जो कि साठ है उसका बारह प्रतिशत अगर हम लोग निकाल दें तो बारह छक बहत्तर, सात दशमलव दो। अब देखिए राउंड फिगर करना है क्योंकि ये व्यक्ति हैं, व्यक्ति दशमलव में तो होंगे नहीं, तो सात का यहाँ फीमेल और आठ का यहाँ मेल, सात आठ पंद्रह हो जाता है। पंद्रह टोटल का कितना, सौ का पंद्रह, सौ का पंद्रह कितना रिप्रेजेंट करता है, पंद्रह प्रतिशत। यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि चूंकि मेल और फीमेल बराबर की संख्या में नहीं है, फीमेल की संख्या ज्यादा है, वो साठ प्रतिशत को रिप्रेजेंट कर रही है, इसलिए उनका जो पासिंग प्रतिशत होगा वो कम होगा इस एवरेज से, और जो मेल है उसका पासिंग प्रतिशत जो होगा वो ज्यादा होगा इस एवरेज से। यही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि मेल बीस प्रतिशत और फीमेल बारह प्रतिशत पास हुई हो सकती है। मैं यहां पर लिंग के आधार पर किसी को भी कम आंकने की कोशिश नहीं कर रहा हूं। मैंने आपको पूरी तरीके से समझाया कि क्यों आखिर महिलाओं के नंबर कम हो सकते हैं, क्योंकि उनको, उनके ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारियां हैं। इसी प्रकार से मैंने पूरा कैलकुलेट कर लिया कि इस वाले में मान लीजिए बारह प्रतिशत ओवरऑल कैंडिडेट हैं, तो महिलाएं जो हैं वो दस प्रतिशत हो सकती हैं और पुरुष जो हैं वो पंद्रह प्रतिशत हो सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम लोग कम नंबर की तरफ चलेंगे उसमें महिलाओं की संख्या बढ़ सकती है, क्योंकि उनको ज़्यादा टाइम नहीं मिला पढ़ने के लिए और पुरुष जो है उनको ज़्यादा टाइम मिला। तो यहाँ पर देखिए यहाँ तक तो आपको बिल्कुल सेम मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर देखिए नंबर कम होता जा रहा है, यहाँ पर महिलाओं की संख्या अब बढ़ेगी, मतलब कि महिलाओं का प्रतिशत बढ़ेगा और पुरुषों का प्रतिशत इस एवरेज से घटेगा। इसके नीचे तक आपने देखा था कि ओवरऑल से पुरुषों का प्रतिशत अधिक था और महिलाओं का प्रतिशत कम था, यानी ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि चूंकि महिलाओं को कम समय मिला पढ़ने के लिए, उनके पास अधिक जिम्मेदारियां थी, इसलिए उनका नंबर इस रेंज में कम आया होगा। अब यहाँ पर जो हमें फीमेल और मेल की संख्या मिली थी, इसी मेल और फीमेल में से जो उर्दू और बांग्ला के टीचर हैं वो अलग होंगे, यानी कि ये जो टोटल पास कैंडिडेट की संख्या है इसी में से मेल और फीमेल में से जो उर्दू और बांग्ला के लिए आवेदन किए होंगे वो सब अभ्यर्थियों की संख्या कम होगी। अब उर्दू और बांग्ला को मिला करके जो सीटों की संख्या है वो बारह हज़ार से ज़्यादा है, बारह हज़ार से ज़्यादा है। यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो लगभग 90 परसेंट जो यहाँ पर टोटल पास होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या होगी वो सामान्य विषय के लिए होगी, क्योंकि उर्दू और बांग्ला जो पढ़ा होगा वहीं तो उसके लिए एलिजिबल होगा और वहीं तो उसके लिए आवेदन किया होगा। तो लगभग 10 प्रतिशत ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या हो सकती है, 10 प्रतिशत जो कि उर्दू और बांग्ला के लिए आवेदन किए हुए हो सकते हैं। तो अगर महिलाओं का दस प्रतिशत हम लोग निकालें तो पैंसठ हज़ार एक सौ कितना है, देखिए पैंसठ हज़ार एक सौ का अगर हम लोग 10 प्रतिशत निकाल दें तो इसका फीमेल का जो संख्या आ जाता है वो आता है छः हज़ार पाँच सौ दस, ठीक है। और मेल का अगर हम लोग यहाँ पर 10 प्रतिशत निकाल दें तो इसका संख्या आ जाता है, मेल का कितना था तैंतालीस हज़ार चार सौ, ठीक है। इसका 10 प्रतिशत अगर हम लोग निकाल दें तो इसकी संख्या आ जाती है चार हज़ार तीन सौ चालीस। और इन दोनों को अगर हम लोग जोड़ दें मेल और फीमेल को तो इसकी संख्या आ जाती है वो है दस हज़ार आठ सौ पचास। देखिए मेल और फीमेल दोनों को मिला करके ऐसे अभ्यर्थी जो कि क्वालिफाई किए हुए हो सकते हैं उर्दू और बांग्ला के लिए, उनकी संख्या आ रही है दस हज़ार आठ सौ पचास और इनके लिए वैकेंसी कितनी है बारह हज़ार से ज़्यादा। इसीलिए मैं पहले के Video में आपसे बताया था कि उर्दू और बांग्ला के लिए जो भी अभ्यर्थी क्वालिफाई करते हैं उनका बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगी कि वह केवल क्वालिफाई भी कर लेते हैं तो भी उनका चयन सुनिश्चित हो सकता है, ठीक है, क्योंकि उनमें कंपटीशन बहुत कम है। मेन कंपटीशन जो है वह सामान्य विषय के लिए है, उर्दू और बांग्ला के लिए बिल्कुल कंपटीशन है ही नहीं। उर्दू से भी कम बांग्ला में पड़ेगा क्योंकि बांग्ला जो पढ़ा होगा वही केवल इसमें एलिजिबल होगा। बाकी बिहार और उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश की खास करके मैं बात करूं तो यहाँ पर उर्दू और बांग्ला का प्रचलन बहुत कम है। यूपी टेट की जब परीक्षा होती है या फिर सुपर टेट की परीक्षा होती है, सुपर टेट में तो खैर उर्दू नहीं पूछा जाता है, लेकिन यूपी टेट की परीक्षा में उर्दू को ऑप्ट करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या बहुत कम है। जाहिर सी बात है अन्य राज्यों में यूपी के भी मैक्सिमम कैंडिडेट वहां पर अप्लाई किए हुए होंगे। तो यहां पर जो भी अभ्यर्थी उर्दू और बांग्ला से अप्लाई किया हुआ है उनका अगर कट ऑफ भी क्लियर हो जाता है तो वो 100% सेफ है, क्योंकि इनके लिए वैकेंसीज लगभग 12,000 है और टोटल पास होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या लगभग 10,850 के आसपास हो सकती है। चलिए ये तो हम लोग बात कर लिए उर्दू और बांग्ला की। अब अगर हम लोग सामान्य की बात करें तो सामान्य के लिए चूंकि दोनों में से 10-10 प्रतिशत मैंने निकाल दिया था उर्दू और बांग्ला के लिए, यानी फीमेल का 90 परसेंट और मेल का 90 परसेंट होना चाहिए। तो अब हमारे पास जो फीमेल का एक्चुअल आंकड़ा आता है वो पैंसठ हज़ार एक सौ का अगर हम लोग 90 परसेंट निकाल दें तो वो आता है अंठावन हज़ार पाँच सौ नब्बे। और मेल का जो आंकड़ा आता है अगर हम लोग तैंतालीस हज़ार चार सौ का 90 परसेंट निकाल दें तो ये आंकड़ा आता है उनतालीस हज़ार साठ, ठीक है। अब हमें इस वाले आंकड़े से मतलब नहीं है, इस वाले आंकड़े से मतलब है क्योंकि हमने जो उर्दू और बांग्ला था उसका देख लिया है, जितनी सीटें हैं उससे भी कम अभ्यर्थी एक तरीके से क्वालिफाई करें तो ज़ाहिर सी बात है जिनका क्वालिफाई हो जाएगा वो हंड्रेड परसेंट चयन सुनिश्चित कर लेंगे। अब हम लोग सामान्य विषय की तरफ आगे बढ़ते हैं। सामान्य विषय में फीमेल की संख्या अंठावन हज़ार पाँच सौ नब्बे है और मेल के लिए उनतालीस हज़ार साठ है। आप स्क्रीन पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जो पदों का विवरण दिया गया था आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर जो टोटल अस्सी हज़ार पदों की बात की जा रही है, अस्सी हज़ार पदों पर फाइट नहीं है। यहाँ पर बारह हज़ार सात सौ उनतीस पद जो कि उर्दू के लिए हैं और एक सौ अड़तालीस पद जो कि बांग्ला के लिए है। यहाँ पर तीनों प्रकार के शिक्षक आपस में फाइट नहीं करेंगे, उर्दू वाला उर्दू से करेगा, बांग्ला वाला बांग्ला से करेगा, तीनों के मेरिट अलग अलग बनेगी। और चूंकि यहाँ पर उर्दू के लिए बहुत अच्छी खासी सीट है, बारह हज़ार सात सौ उनतीस है, तो यहाँ पर जो भी अभ्यर्थी क्वालिफाई करेगा हंड्रेड परसेंट उसका चयन सुनिश्चित हो जाएगा। अब हमारा जो मेन सामान्य के लिए जो फाइट है वो सड़सठ हज़ार साठ पदों के लिए ही है, सड़सठ हज़ार साठ पदों के लिए। अब बहुत से अभ्यर्थियों को ये कंफ्यूजन है कि जो अदर स्टेट के मेल कैंडिडेट हैं वो किस में फाइट करेंगे। तो देखिए तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे पद सामान्य अनारक्षित लिखा गया है, तो ये मेल कैंडिडेट के लिए। अब इस मेल कैंडिडेट में अन्य राज्य के सभी अभ्यर्थी फाइट करने वाले हैं मेल कैंडिडेट, ठीक है। बिहार के सभी मेल कैंडिडेट फाइट करने वाले जो कि मेरिटोरियस होंगे, और बिहार के जो एक तरीके से अनरिजर्व कैटेगरी में अभ्यर्थी होंगे वो फाइट करने वाले हैं। मेरिटोरियस कहने का मतलब कि जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि ओबीसी, एससी, एसटी, तो वर्टिकल रिजर्वेशन होने की वजह से वह अपनी कैटेगरी को छोड़ करके अनरिजर्व कैटेगरी में चले जाएंगे अगर उनका मेरिट उनसे ज़्यादा हुआ, अनरिजर्व से ज़्यादा हुआ तो, ठीक है। तो इस तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे में बिहार के बाहर के सभी अभ्यर्थी जो मेल कैंडिडेट हैं वो फाइट करेंगे, बिहार के अनरिजर्व कैटेगरी के मेल अभ्यर्थी फाइट करेंगे, बिहार के कैटेगरी वाले मेरिटोरियस कैंडिडेट यहीं पर फाइट करने वाले हैं, ठीक है। अब महिलाओं की अगर हम लोग बात करें तो बिहार के बाहर की महिलाओं की संख्या आ, मतलब सीटों के लिए संख्या तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस है। अब इस तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस में अदर स्टेट की सभी महिलाएं आएंगी, बिहार की अनरिजर्व कैटेगरी की सभी महिलाएं आएंगी और बिहार के कैटेगरी वाली मेरिटोरियस कैंडिडेट आएंगी, यानी यानी कि जो ओबीसी, एससी, एसटी वाली होंगी वो इसमें फाइट करेंगी। एक बहुत बड़ा डाउट था कि क्या महिलाएं पुरुषों के सीट को ले सकती हैं, तो इसी नोटिफिकेशन में ये बातें मेंशन की गई हैं कि जो महिलाओं के लिए यानी फीमेल के लिए जो आरक्षण है 50 परसेंट, वो आरक्षण क्षैतिज आरक्षण दिया गया है, यानी हॉरिजेंटल आरक्षण दिया गया है। हॉरिजेंटल आरक्षण में क्या होता है कि जो लिंग के आधार पर आपको दिया गया है कि फीमेल, तो वो अपनी ही सीट पर फाइट कर सकती है। जैसे कि मान लीजिए एक फीमेल मान लीजिए कि अनुसूचित जाति से बिलोंग करती हैं और उनका कैटेगरी में जो मार्क्स आया वो जो मेल अनरिजर्व कैटेगरी का मार्क्स था इससे भी ज़्यादा था, तो कायदे से तो इनको यहाँ पर चला जाना चाहिए था, लेकिन ये तभी पॉसिबल होगा जब ये वर्टिकल रिजर्वेशन होता। लेकिन इनका जो 50 परसेंट रिजर्वेशन है वो वर्टिकल नहीं है बल्कि हॉरिजेंटल है, तो ये अब मेल वाली सीट को ऑक्यूपाई नहीं करेंगी बल्कि अपने ही फीमेल वाली सीट में इस वाले कैटेगरी में चली जाएंगी, ठीक है। इस प्रकार से अब ये रिजर्वेशन का बंटवारा होगा और इन सभी सीटों का बंटवारा होगा। अब चलिए आते हैं मेन पॉइंट पर।
अब हमें ये कैलकुलेट करना है कि जो मेल की टोटल संख्या हम लोगों ने निकाला था उनतालीस हज़ार साठ, ठीक है, उनतालीस हज़ार साठ जो मेल कैंडिडेट की संख्या है उसका 20 प्रतिशत मेल का हमें ये निकालना है जो कि छाछठ और उससे ऊपर पाए हुए हैं। तो उनतालीस हज़ार साठ का हम लोग क्या निकाल देंगे, 20 प्रतिशत निकाल देंगे, तो इसकी संख्या आ जाएगी सात हज़ार आठ सौ बारह। सात हज़ार आठ सौ बारह मेल कैंडिडेट हैं जो कि छाछठ या फिर इससे ऊपर पाए हुए हैं। इसी प्रकार से पंद्रह प्रतिशत जो मेल कैंडिडेट हैं जो कि इकसठ से पैंसठ के बीच में पाए हुए हैं, इनकी संख्या अगर मेल जो कि उनतालीस हज़ार साठ है उस पर पंद्रह प्रतिशत अगर हम लोग निकाल दें तो इनकी संख्या आ जाती है पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ। कितना? पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ। अब अगर छाछठ से ऊपर और इकसठ से पैंसठ के बीच में दोनों मेल कैंडिडेट के संख्याओं को जोड़ दें अगर हम लोग तो पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ ये हो गया और सात हज़ार आठ सौ बारह ये हो गया। इनकी संख्या जोड़ते हैं तो लगभग लगभग आता है तेरह हज़ार छः सौ इकहत्तर। तेरह हज़ार छः सौ इकहत्तर संख्या आ जाता है। यहाँ पर देख लीजिए, मैं यहाँ पर कैटेगरी वाइज कैटेगराइज नहीं कर रहा हूँ, इसी में मेल में आपके ओबीसी भी होंगे, एससी भी होंगे, एसटी भी होंगे, दिव्यांग भी होंगे, अन्य राज्य से संबंधित अभ्यर्थी भी होंगे, बिहार से सभी संबंधित अभ्यर्थी होंगे। लेकिन हमें ये देखना है कि जो अनारक्षित सीट है वो सबके लिए ओपन है, चाहे वो कैटेगरी वाला बंदा हो, चाहे वो बिहार का अनरिजर्व मेल का कैंडिडेट हो या फिर अन्य राज्य का मेल कैंडिडेट हो, सब वो अनारक्षित वाले सीट पर ही फाइट करेंगे। और उनके लिए अगर हम लोग यहाँ पर इकसठ से इकसठ मिनिमम यहाँ पर मान करके चलिए, क्योंकि इससे ऊपर तो सब ऊपर चला जा रहा है, तो इकसठ मिनिमम मान करके चलिए, यहाँ पर इनके लिए टोटल जो अभ्यर्थी क्वालिफाई कर रहे हैं जो कि इकसठ से ऊपर है वो तेरह हज़ार छः सौ इकहत्तर होता है। यहाँ पर जो अनारक्षित मेल कैंडिडेट का सीट है तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे, इसी सीट के मैं बात कर रहा था, जो भी आ, मैंने आखिर आपको बताया मेल कैंडिडेट के बारे में, जिसमें मेरिटोरियस कैंडिडेट भी हैं, बिहार के अनरिजर्व भी हैं और अन्य राज्य के सभी कैंडिडेट हैं। उन सभी को मिलाकर के इकसठ से ऊपर, इकसठ या फिर इससे ऊपर जो क्वालिफाई करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या है वो तेरह हज़ार छः सौ इकहत्तर है, जबकि सीटों की संख्या कितनी है तेरह हज़ार तीन सौ संतानवे, यानी कि इकसठ से ऊपर इतने अभ्यर्थी हैं और सीट मात्र इतना ही है, यानी कि ये इकसठ से थोड़ा सा और ज़्यादा हमको बढ़ाना पड़ेगा, मान लीजिए बासठ, ताकि ये सीटें इसके बराबर हो जाएं। यानी कि अनरिजर्व मेल का जो कट ऑफ जाएगा वो बासठ प्लस जाने की प्रबल संभावना है, बासठ प्लस जाने की प्रबल संभावना है। अब चूंकि जो अभी फाइनल आंसर की आना बाकी है, एक आध नंबर अभ्यर्थी का ऊपर नीचे हो सकता है, इसलिए जो हम लोग अनरिजर्व कैटेगरी का SAFE CUT OFF मान करके चलेंगे मेल कैंडिडेट के लिए, वो इकसठ से पैंसठ के बीच में सेफ हो सकता है। इकसठ से पैंसठ ये मेल के लिए SAFE CUT OFF होगा। मेल कहने का मतलब कि अनरिजर्व मेल, अनरिजर्व यानी कि बिहार के बाहर के सभी आ, मेल कैंडिडेट इसी कट ऑफ में फाइट करेंगे और अगर उन, उनका इतना बन रहा है तो वो अपने आप को सेफ मान करके चल सकते हैं। मेल कैंडिडेट जिनका इकसठ से पैंसठ के बीच में होगा, बिहार के सभी राज्य, बिहार के बाहर के सभी राज्य के अभ्यर्थी, बिहार में अनरिजर्व कैटेगरी के मेल अभ्यर्थी और बिहार के मेरिटोरियस जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और इस कट ऑफ में आएंगे वो भी इसी में फाइट करने वाले हैं। अब मैं समझता हूं कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। ये मैंने मेल की बात कर ली, अब फीमेल पर आते हैं। फीमेल के लिए जो अंठावन हज़ार पाँच सौ नब्बे पास होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या है, उसका 12 प्रतिशत ऐसी महिलाएं हैं जो कि छाछठ और उससे ऊपर पाती हैं। अगर इसको हम लोग कैलकुलेट करते हैं, यानी अंठावन हज़ार पाँच सौ नब्बे का हमें कितना निकाल देना है, 12 प्रतिशत निकाल देना है, तो इसकी संख्या जो आ जाती है वो आ जाती है सात हज़ार तीस। कितना? सात हज़ार तीस महिलाएं, ठीक है। और इसका दस प्रतिशत अगर हम लोग निकाल दें, ठीक है, यानी कि अंठावन हज़ार पाँच सौ नब्बे का दस प्रतिशत निकाल दें तो ये आ जाता है पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ, ठीक है, पाँच हज़ार आठ सौ उनसठ। अब अगर दोनों को अब अगर हम लोग जोड़ देते हैं तो दोनों को जोड़ने पर देखिए जो आंकड़ा हमें मिलेगा सात हज़ार तीस प्लस पाँच हज़ार उनसठ, तो ये आंकड़ा आता है बारह हज़ार आठ सौ नवासी, बारह हज़ार आठ सौ नवासी। ध्यान दीजिएगा बारह हज़ार आठ सौ नवासी। अब आते हैं अनारक्षित वाली जो सीटें हैं महिलाओं के लिए तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस हैं। इसी में ये सभी अनरिजर्व कैटेगरी के इकसठ तक का आंकड़ा हमने निकाला। इसमें अभी आ, महिलाओं की संख्या जो आ रही है बारह हज़ार आठ सौ नवासी आ रही है, जबकि सीट कितना है तेरह हज़ार चार सौ पैंतीस, यानी कि अभी भी लगभग लगभग पाँच से छः सौ सीटें यहाँ पर बच रही हैं, जिसके वजह से इकसठ से नीचे कट ऑफ चला जाएगा। यानी अब हमें अगले वाले में देखना होगा फिर से। अगला वाला ये वाला रेंज पड़ रहा है और ये इन सबको जोड़ करके, मतलब कि पूरा नहीं बल्कि कुछ को जोड़ करके, कुछ को जोड़ करके वो जो महिलाओं के लिए अनारक्षित सीटें हैं वो कंप्लीट हो जाएंगी। यानी कि महिला अनरिजर्व के लिए जो यहाँ पर SAFE CUT OFF हो सकता है वो लगभग लगभग छप्पन से साठ के बीच में हो सकता है। कितना? छप्पन से साठ के बीच में। मैंने आपको आंकड़े पूरे कैलकुलेट करके बताए हैं। तो अनरिजर्व महिला के लिए छप्पन से साठ और अनरिजर्व मेल कैंडिडेट के लिए जो सीटें SAFE CUT OFF हो सकता है वो इकसठ से पैंसठ के बीच में हो सकता है। यहाँ पर देखिए मेरे द्वारा जो पहले कट ऑफ बताया गया था वो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। ये मेल का मैंने बताया था, ये फीमेल का बताया था, लेकिन इस समय तक आंकड़े स्पष्ट नहीं थे। अभ्यर्थियों के द्वारा जो दावा ये किया जा रहा है कि उनके नंबर कम हो गए हैं, देखिए नंबर कम वाला जो हवा बना दिया गया है वो एक्चुअली में ऐसा मुद्दा है ही नहीं। आप जिस भी एजुकेशनल प्लेटफॉर्म से नंबर मिला रहे हैं वो उनके द्वारा सही बताया गया है या नहीं, इस बात की क्या गारंटी थी? ऑथेंटिक सोर्स को ही तो आयोग मानता है। तो वहाँ पर क्या होता है कि बहुत बार आप लोग देखे होंगे कि आंसर की मतलब परीक्षा खत्म होने के बाद तुरंत कोचिंग संस्थान लाइव आकर के उत्तर बताने लगते हैं। उनके द्वारा पूरे सही तरीके से रिसर्च नहीं किया गया रहता है। वो यूट्यूब पर या फिर इधर उधर सर्च करके आपको तुरंत, क्योंकि उनके ऊपर भी प्रेशर रहता है कि अगर आपको तुरंत नहीं बताएंगे तो दूसरे चैनल पर आप जाकर के वहाँ पर व्यू बढ़ाने लगेंगे, इसलिए उनके ऊपर प्रेशर रहता है और इस हड़बड़ी में कई बार वो गलत बता देते हैं। तो आप उनको एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट सही मान करके नहीं चल सकते। निश्चित तौर पर उनके द्वारा बहुत मेहनत की जाती है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, लेकिन वो हड़बड़ी में गलती की जा सकती है, ये ह्यूमन एरर है। तो आप जो सात आठ नंबर कम बता रहे हैं वो एक्चुअली में एक हवा बन गया है, जो कि ये बताया जा रहा है कि इस प्रकार से कम हुए। एक्चुअली में आयोग ने जो उत्तर दिया है वो काफ़ी हद तक सटीक है, बहुत ज़्यादा इसमें चेंजेज होने की संभावना नहीं रहेगी, ठीक है। तो पहले जो मैंने कट ऑफ बताया था वो चूंकि एग्जैक्ट नंबर का हमारे पास आंकड़ा नहीं था, आप लोगों के द्वारा जो कुछ भी पहले बताया गया उसके हिसाब से मैंने बताया था, लेकिन अब चूंकि हमारे पास एग्जैक्ट नंबर का आंकड़ा है आपके ऑफिशियल आंसर की से मैच करने के बाद से, उसके बाद जो हमने कैलकुलेट किया उसके बाद से देखिए अनरिजर्व कैटेगरी का मेल का जो SAFE CUT OFF होगा वो इकसठ से पैंसठ के बीच में होगा, मैंने अभी आपको कैलकुलेट करके दिखाया। और फीमेल का कितना हो सकता है, पचपन से साठ के बीच में हो सकता है। यहां तक क्लियर हो गया। इसके बाद से अगर हम लोग बात करें ओबीसी का, तो ओबीसी का जो SAFE CUT OFF हो सकता है वो हो सकता है आपका छप्पन से लेकर के साठ के बीच में, ठीक है। और ईबीसी का SAFE CUT OFF, मेल की मैं बात कर रहा हूं, ईबीसी मेल, ठीक है, इसका जो कट ऑफ हो सकता है वो हो सकता है चौवन से लेकर के और यहाँ पर संतावन के बीच में ईबीसी का, ठीक है। उसके बाद से एससी की अगर हम लोग बात करें तो एससी का जो SAFE CUT OFF होगा वो पचास से लेकर के पचास से लेकर के यहाँ पर बावन के बीच में, बावन तिरपन के बीच में हो सकता है। और एसटी की बात करें अगर हम लोग तो एसटी का जो SAFE CUT OFF हो सकता है वो हो सकता है पैंतालीस से लेकर के पचास के बीच में। और ईडब्ल्यूएस का जो SAFE CUT OFF होगा, ईडब्ल्यूएस का जो SAFE CUT OFF होगा वो लगभग लगभग ओबीसी के आसपास जाता है, ठीक है, लगभग लगभग ओबीसी से, और कई बार देखा गया है कि ओबीसी से भी कम चला जाता है, तो हम लोग ओबीसी के बराबर ही मान करके चलेंगे, यानी कि पचपन से लेकर के साठ के बीच में इसका कट ऑफ हो सकता है, ठीक है, पचपन से लेकर के साठ के बीच में। फिजिकली हैंडीकैप्ड मेल की अगर हम लोग बात करें तो अगर ये केवल क्वालिफाई भी कर जाते हैं तो भी इनका हंड्रेड परसेंट चयन सुनिश्चित है, मतलब कि इनके लिए मान करके चलिए कि चालीस नंबर पर इनका चयन सुनिश्चित हो जाएगा। एक्स सर्विसमैन को केवल क्वालिफाई होने की जरूरत है, ठीक है। ये मेल कैंडिडेट का अलग अलग कैटेगरी वाइज मैंने बता दिया। अब आते हैं फीमेल पर। फीमेल के अनरिजर्व कैटेगरी का हमने देख लिया था पचपन से साठ के बीच में हो सकता है, ठीक है। उसके बाद से ओबीसी फीमेल की अगर हम लोग बात करें तो इसका जो कट ऑफ होगा वो हो सकता है पचास से पचपन के बीच में, ओबीसी फीमेल की बात मैं कर रहा हूं। ईबीसी फीमेल की अगर हम लोग बात करें तो इसका जो कट ऑफ जाएगा वो अड़तालीस से तिरपन के बीच में जा सकता है। इसके बाद से एससी की अगर हम लोग बात करें तो एससी की जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा आपका पैंतालीस से पचास के बीच में, ठीक है। और एसटी का जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा आपका, यहां पर देखिए एसटी का जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा लगभग चालीस से पैंतालीस के बीच में। ईडब्ल्यूएस का जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा लगभग लगभग ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ की मैं बात कर रहा हूं वो जाएगा लगभग लगभग 45 से 50 के बीच में, ठीक है। और इसी प्रकार से फिजिकल हैंडीकैप्ड की मैं बात करूं तो महिला है तो केवल क्वालिफाई भी हो जाती है तो उसका 100% चयन सुनिश्चित हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब कुछ सिनेरियो रहने वाला है। ये वाला जो कट ऑफ है ये काफ़ी हद तक आपके द्वारा दिए गए डेटा पर आधारित है। तो ये कट ऑफ के अनुसार आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा कि आप सेफ जोन में हैं अथवा नहीं। यहाँ पर मेरा मकसद किसी को भी डिमोटिवेट करना नहीं है। मैं भगवान से हाथ जोड़ करके प्रार्थना करता हूं कि मेरे सभी आंकड़े गलत साबित हो जाएं और कट ऑफ इतना नीचे गिर जाए कि सभी अभ्यर्थियों का चयन सुनिश्चित हो जाए। फिर भी आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जो भी आंकड़े हमने कैलकुलेट करके एक निष्कर्ष तक पहुंचे हैं, क्या आप इसके अनुसार सेफ हैं, आपका कितना मार्क्स बन रहा है, कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस Video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।